नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ प्राची कुमारी। देश दुनिया की तमाम खबरें जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए आरपी समाचार पर, जहां देखेंगे खबर सच।
मालदा टू मुम्बई ट्रेन के उद्घाटन को भाजपा-तृणमूल नेता एक मंच पर आए, हरी झंडी दिखा ट्रेन किया रवाना। पहली बार दो राजनीतिक पार्टियों के मंत्री और विधायक एक मंच पर दिखे। उद्घाटन समारोह के अवसर पर भाजपा के उत्तर मालदा के सांसद खगेन मुर्मू और राज्य की सिंचाई मंत्री सबीना यास्मिन सहित रेलवे अधिकारियों ने हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया। रेलवे डिवीजन के सीनियर डीसीएम पवन कुमार ने बताया कि मुंबई से मालदा के लिए शून्य दस हजार तीन सौ दस सी एस टी एम साप्ताहिक सुपरफास्ट मेल ट्रेन सोमवार से चालू हुई। वहीं बुधवार को मालदा से मुंबई के लिए साप्ताहिक शून्य तीन हजार एक सौ दो C S T M superfast train चालू होगी। आज सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट मुंबई से मालदा से ट्रेन चली है। यह ट्रेन बुधवार रात बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर मालदा में पहुंचेगी। यह शुक्रवार सुबह तीन बजकर पचास मिनट पर पहुंचेगी। मालदा से मुंबई के बीच यह ट्रेन उनतीस स्टेशनों को पार करेगी। इस ट्रेन में एक सेकेंड क्लास एसी, पाँच थ्री टायर एसी, दस स्लीपर कोच, पाँच जनरल कोच है। सेकेंड क्लास एसी का भाड़ा तीन हजार चार सौ बीस रुपया रखा गया है। वहीं थ्री टायर एसी का भाड़ा दो हजार चार सौ पच्चीस।
चैनल को लाइक और शेयर करना ना भूलें, आइकन बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे प्रत्येक जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके, जैसे कि प्रत्येक दिन का राशिफल, प्रत्येक पर्व का आर्टिकल, नई और ताजी खबरें।